हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। स्वागत है आपका Parveen Nagar रेसिपी में। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाएं ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।
सबसे पहले हम लेंगे तीन आलू, जिनको हम अच्छे से छील लेंगे और धो लेंगे ताकि मिट्टी निकल जाए, और हम बना लेंगे इनके फ्रेंच फ्राई। इसको हम डाल देंगे पानी के अंदर। आप किसी भी शेप में छोटे बड़े फ्रेंच फ्राई बना सकते हैं। मैंने ये थोड़े लंबे फ्रेंच फ्राई बनाए हैं। ये काले ना पड़े इसलिए इसको पानी में डाल दिया है। हमने दस लहसुन की कलियां ली है, जिनको अच्छे से छील कर चॉप कर लिया है। हरे प्याज का हमने ये वाइट पार्ट लिया है, स्प्रिंग अनियन। एक बड़ी शिमला मिर्च ली है, जिसको हमने टुकड़ों में काट लिया है। और एक प्याज लिया है हमने, ये इस तरह से बड़े बड़े टुकड़ों में हमने काटा है। और हमने लिया है हरे प्याज का ग्रीन पार्ट, इसको भी हमने थोड़ा छोटा छोटा अच्छे से काट लिया है। और धनिया लिया है हमने, इसको पानी में भिगो कर रख दिया ताकि ये सूखे ना। हमने फ्रेंच फ्राई को चार मिनट उबलते हुए पानी में डालकर थोड़ा सा सॉफ्ट कर लिया था और हमने इसका पानी जो है वो बिल्कुल निकाल दिया है। एक छलनी लेंगे और मैदा डाल देंगे इसके अंदर तीन चम्मच, और इसको हम छान कर इसके अंदर मिक्स करेंगे। और साथ में हमने डाल दिया है कॉर्नफ्लावर। ये कॉर्नफ्लावर मेरे पास दो से ढाई चम्मच है, आपको आवश्यकता लगे तो इसके अंदर आप और भी डाल सकते हैं। साथ में डालेंगे लाल मिर्च एक चम्मच और साथ में डाल दिया है स्वाद अनुसार नमक। इन सभी को हम फ्रेंच फ्राई पे अच्छे से कोट करेंगे। इनको हल्के हाथों से चलाते हुए इसके ऊपर कोट करना है। आप ध्यान रखें, अगर ये फ्रेंच फ्राई ज़्यादा सॉफ्ट हो चुके हैं तो इनको बहुत ज़्यादा इधर उधर न चलाएं ताकि ये टूटे न। बिल्कुल हल्के हाथों से इसको मिक्स कर लें। हमने इनको अच्छे से मिक्स कर लिया है और ये हम छोड़ देंगे दस मिनट के लिए। और हम इसको दस मिनट के लिए इसलिए छोड़ रहे हैं ताकि इसके अंदर अच्छे से कोटिंग हो जाए। हमने कढ़ाई के अंदर तेल रख दिया था गर्म होने के लिए। हम डाल देंगे एक एक करके फ्रेंच फ्राई। हम एक एक करके इसलिए डाल रहे हैं ताकि जो फ्रेंच फ्राई है वो आपस में चिपके ना। हम एक एक करके अच्छे से डाल देंगे और इनको हम अच्छे से पका लेंगे।
अगर ये चिपक जाते हैं तो इनको ऊपर आप हल्के से छलनी चलाएँ और ये अलग-अलग हो जाएंगे। आप देख पा रहे होंगे कितना प्यारा कलर इसके अंदर आ गया है। आप इनको अच्छे से पका लें। पकाने के बाद आप निकाल लें एक बर्तन के अंदर। अगर आपके पास टिश्यू पेपर हो तो आप वो भी बिछा लें ताकि इसके अंदर जो भी एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकल जाए। हम एक बैच और तैयार करेंगे। हमने एक एक करके फिर से डाल दिया इसके अंदर। हमने तेल को बहुत ज़्यादा गर्म नहीं किया है। अगर हमारा तेल बहुत ज़्यादा गर्म होगा तो ये डालते ही काले पड़ जाएंगे और अच्छे से सॉफ्ट नहीं होंगे अंदर से, ना ही क्रिस्पी। आप देख पा रहे होंगे हमने सभी फ्रेंच फ्राई को अच्छे से गोल्डन फ्राई कर लिया था, अच्छे से पक चुके हैं। आप चाहो तो चाट मसाला डालकर वैसे भी खा सकते हैं, लेकिन हम इनका बनाएंगे चिली पोटैटो। हमने उसी कढ़ाई को साफ़ कर लिया है और इसके अंदर डाल दिया है तीन चम्मच तेल। इसको हम कर लेंगे धुएंदार गर्म और गर्म करने के बाद करेंगे थोड़ा ठंडा और हम डाल देंगे इसके अंदर हमारे लहसुन। इसको हम पका लेंगे। थोड़ा सा पकाने के बाद हम डाल देंगे प्याज। इसको भी हम थोड़ा पका लेंगे। आप इसको बहुत ज़्यादा ना पकाएं, हम बना रहे हैं अभी चिली पोटैटो, तो इसके अंदर थोड़ा कच्चापन रहना चाहिए। और उसी समय पर डाल दें आप प्याज, जिसको बड़े-बड़े टुकड़ों में हमने काट लिया था। साथ में डाल दें कैप्सिकम, इसको भी थोड़ा चला लें। आप ध्यान रखें इसको सब्जी के तरह नहीं बनाना है, हमने बिल्कुल हल्का सा कच्चा रखना है। और साथ में हमने डाल दिया है स्प्रिंग अनियन, ये हमने डाल दिया है तीन से चार चम्मच। इनको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। डेढ़ से दो मिनट पकने के बाद हम इसको थोड़ा गैस की फ्लेम को स्लो कर देंगे ताकि ये बहुत ज़्यादा कुक ना हो। और हम डाल देंगे इसके अंदर अभी टमाटो सॉस, ये दो चम्मच है। साथ में डालेंगे रेड चिल्ली सॉस, ये भी दो चम्मच है। और डार्क सोया सॉस है मेरे पास, ये एक से डेढ़ चम्मच डाल दें आप। अगर आपके पास लाइट है तो आप दो से थोड़ा ज़्यादा भी डाल सकते हैं। और दो चम्मच डाल दिया हमने विनीगर। और इसी समय पर अगर आपके पास अजीनोमोटो हो तो वो भी हाफ चम्मच से थोड़ा कम डाल दें। और इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लें। और हमारी जो सॉस है उसको भी हम अच्छे से पका लेंगे ताकि सॉस के अंदर जो कच्चापन है वो निकल जाए।
इनको हम चलाते हुए थोड़ा पका लेंगे। और हमने जिस बर्तन के अंदर फ्रेंच फ्राई निकाले थे उसी में से हमने कॉर्नफ्लावर निकाल लिया है पानी डालकर, और इसी कॉर्नफ्लावर को हम डाल देंगे इस सॉस के अंदर, ताकि हमारी जो सॉस है वो बिल्कुल पतली ना रहे और थोड़ी गाढ़ी ग्रेवी बने। इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। हम इसके अंदर थोड़ा और पानी डाल देंगे ताकि जो सॉस है वो अच्छे से पतली हो जाए और उसके बाद थोड़ी गाढ़ी हो। हम इसको अच्छे से चला देंगे और एक से डेढ़ मिनट अच्छे से स्लो आंच पे पकने के बाद हम इसके अंदर डाल देंगे फ्रेंच फ्राई। साथ में हम डाल देंगे लाल मिर्च पाउडर और हमने डाल दिया है नमक स्वाद अनुसार। हमने जो लाल मिर्च है वो आधे चम्मच के आसपास ली है। अगर आप ज़्यादा तीखा पसंद करते हैं थोड़ा ज़्यादा डाल लें। और हमने फ्रेंच फ्राई अलग से निकाल लिए थे, इसको भी हम कर लेंगे मिक्स। और अच्छे से मिक्स करने के बाद हमारी चिली पोटैटो अच्छे से तैयार है। हमने चिली पोटैटो को अच्छे से मिक्स कर लिया है। आप देख पा रहे होंगे कितना प्यारा कलर इसके अंदर आ चुका है। हम डाल देंगे इसके अंदर अभी स्प्रिंग अनियन, ये ग्रीन पार्ट, और साथ में डाल देंगे हम दो से तीन चम्मच धनिया, और इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हमारी चिल्ली पोटैटो अच्छे से तैयार है। आप भी अपने घर पे बनाएं और बच्चों को खिलाएं। ये काफ़ी पसंद आने वाली डिश है और बहुत ज़्यादा पसंद की जाती है। तो आप भी अपने घर पे बनाएं और हमें कमेंट करें कि आपकी चिली पोटैटो कैसी बनी, और हमें कमेंट करके बताएं कि आप नेक्स्ट वीडियो कौन सी देखना पसंद करेंगे। हमने इसको निकाल लिया है एक प्लेट में। उसके बाद हम करेंगे इसको सर्व। हमारी चिल्ली पोटैटो बहुत ज़्यादा गर्म है, हम इसको थोड़ा ठंडा करेंगे। उसके बाद हम लेंगे इसकी एक बाइट। हमारे चिल्ली पोटैटो काफ़ी बढ़िया और अच्छे से बने हैं। आप भी घर पे बनाएं। धन्यवाद।